आईए हम विराट कोहली जी के साथ बात करने के लिए चलते हैं विराट जी आपका तो नाम भी विराट और काम भी विराट नमस्कार्ट आप दुबैज में से आज समय निकाला और वहां तो ये खेल आपका बड़ा तनावपुड रहता है उसमें भी आपने और अपनी भागदोर बड़ी जिन्द्गी में अभी जो फिटनेस रूटीन फॉलो करते हैं मैं जुरूर चाहूँगा देश भी जानना चाहेगा क्योंकि नवजवान आपको आपके हर गतिविती को देखता है ये आपको कैसे बड़त करता है पहली बात तो बहुत बहुत धन्यवाद सार यहां पे हम सब को बुलाने के लिए एक सब लोगों ने फिट इंडिया मूव्मेंट के बारे में बात करी मिलिंजे ने भी बहुत अच्छी बाते रखी बहुत इंस्पिरेशनल उनका भी काम रहा है उनकी जर्णी रही है पिछले कुछ सालों में मैंने भी बहुत अब्जर्व किया है और मेरे खुद की experience में सर एक transition experience करने को मिला मुझे कि जिस PD में हम खेलना शुरू हुए और जो उस समय खेल की हमारी demands थी वो बहुत तेजी से बदली एक समय के बाद और मुझे ये experience हुआ कि जो एक हमारा system बन चुका था हमारा एक routine बन चुका था वो हमारे खेल के demands के लिए सही नहीं था और उसे बदलना जरूरी था क्योंकि हमारा खेल बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा था और मुझे ऐसा महसूस हुआ कि हम कुछ fitness के point of view से पीछे छूट जा रहे थे हमारी skill में कभी कोई problem नहीं थी तो एक स्वामी जी ने भी बात रखी आपने भी बात करी जो है वो प्राइल्टी होनी चाहिए और अगर मैं आपको अनेसली बताओं तो पहले खेल को अच्छा करने के लिए fitness मैंने शुरू करी लेकिन आज अगर practice मिस भी हो जाए तो मुझे इतना खराब नहीं लगता लेकिन अगर तो इसके फाइदे जो है सरो पहले हैं आपको यह जो नया मंत्र जगा तो दिल्ली के छोले भटूर कोई बहुत दुखतार होगा बहुत जादा सर मतलब जो अभी हमने थोड़ी देर पहले बात करी कि हमारा जो नेटिव डायट है जिस रीजन से हम आते हैं उसका जो हम वो खाते हैं उससे कभी मैंने कभी experience नहीं किया कि health issues हुए हो या किसी को कोई बिमारियों का सामना करना पड़ा हो मेरी खुद के experience मेर नानी मैंने बहुत समय तक बेखा इतनी जादा उमर में भी उनकी health हमेशा ठीक रही हमेशा उन्होंने घर का simple खाना खाया तो मैं जब पला बड़ा तो शेहरी खाना मतलब बहुत जादा भार का खाना होता था खेलने कुदने जाते थे तो आते जाते बहुत सारी चीज़े एसी खाली की जो health point of view जे अच्छी नहीं है तो डायेट का भी एक बहुत बड़ा contribution था जो discipline नहीं था तो फिटनेस फिजिकल फिटनेस और डायेट दोनों change करना पड़ा सर उसके वज़ा से ही changes आने शुरू हुए और मैं इस चीज से इसलिए relate कर पाता हूं क्योंकि जैसे ह हमारे खेल में changes आए आज की life की भी demands बहुत जादा हो गए हैं बहुत hectic हो गई लाइफ तो अगर हम अपनी fitness को उस space के साथ नहीं रखेंगे सिंक में नहीं रखेंगे तो हम पीछे चूटते चले जाएंगे तो अगर हम लोग अपनी fitness को नहीं improve करते तो हमारे खिल में भी आज हम बहुत पीछे चूटते चले जाते क्योंकि आप सिरफ अपनी skill पर डिपेंड नहीं कर सकते हैं आपका जो mental strength है वो आपका शरीर कितना तंदरुस्त है और आपका दिमाग कितना तंदरुस्त है उस दोनों का combination साथ में चलता है तो अगर मेरा शरीर support नहीं कर रहा है जो मेरा दिमाग सोच रहा है तो मैं जो करन हणा चाता है कि तो मुझे है की है कि खाने के बीच में समय देना वहाँ ज़रूरी घाते है और भर बड़ी मिल के बाद वह चोटा चोटा पू confess काते चले जा एकुरा दिन तो वह जो हमारा सिस्टम है उसको कहीं प्रोसेस करने का मौका ही नहीं मिलता खाने को और रात तक हम खाते चले जाते तो मैं जब छोटा भी था तो साड़े-क्यारा बारा बज़े डिनर हो रहा उसके बाद मीठा काके एकदम सो गए कुछ एक्टिविटी नहीं कुछ उसके बाद वॉक नहीं तो इस चोटी चोटी चीज़ों जो बहुत मैटर करती है कि आप अपने अंदर के सिस्टम को भी कितना समय दे रहे हैं उस खाने को प्रोसेस करने के लिए जो आप खा रहे हैं तो उसके लिए अवेरनेस बहुत ज़ पर यह फिर अकॉर्डिंगली आपके रिजल्ट्स भी वह से आएंगे बार मैंने सुना है कि इन दिनों टीम के लिए एक यो-यो टेस्ट हो रहा है क्या यह क्या यह क्या यह क्या करना पड़ता है क्या तर पेस्ट यह बहुत जरूरी था फिटनेस पॉंट अफिव से अगर आप ग्लोबल फिटनेस लेवल की बात करें तो बाकी टीमों से हमारा लेवल अभी वी कम है और हम चाहते हैं कि वो लेवल हम उपर लेकर जाएं जो एक बेसिक रिक्वाइरमेंट है आज की डेट में हम लोग फोकस करते हैं कि जैसे टी-20 मैच हो गया या वंडे मैच हो गय और मैं सबसे पहले मैं ही जाके भागता हूं और यह कंडिशन है कि अगर मैं भी फ्रेल हो जाओंगा तो सिलेक्शन के लिए मैं भी अवेलिबल नहीं हूँ तो इतिंग यह सिस्टम और यह कल्चर सेट करना बहुत ज़रूरी होता है और उससे क्या होता है सर ओवराल एक ज सकते हैं पहले क्या होता था स्किल हमारे पास हमेशा से रही है लेकिन शायद जो मैंने आपको बोला हूँ ट्रांजिशन मैंने जो एक्सपिरेंस किया हम लोग वो जरूरी समय जो आता है जहां पर शरीट ठक जाता है और टीम को आपकी जरूरत है वहां परफॉर्मेंस जो कि आपका टाइम मेनेजमेंट तो ही है लेकिन फिर भी आपकी अक्टिविटी इतनी नजर आती है मैं मैं भी कभी कभी फॉलो करता हूं कभी थकान नहीं लगती कि आपको सर्थ थकान अगर मैं honestly आपको बोलू थकान हर किसी को होती है अगर आप physical effort करेंगे तो थकान होगी लेकिन अगर आपका lifestyle अच्छा है अगर आप खा अच्छा रहे हैं अगर आप fitness regularly कर रहे हैं आपकी recovery अच्छी है तो आपकी sleep अच्छी है sleep patterns अच्छे है तो आपकी recovery तेज ह होगी तो अगर मैं ठक रहा हूं और एक मिनिट में मैं दुबारा ready हो जा रहा हूं तो वह मेरा plus point है तो I think वह मैंने चीज experience करी बहुत जरूरी हो जाती है आपका overall lifestyle कैसा है उसके उपर बहुत depend करता है विरार जी बहुत अच्छा लगा मुझे और मैं आपको अनुस्का जी को और आपके दोनों के परिवार को निकट भविष्ट की शुप गड़ी के लिए बहुत बहुत शुप कामनाई देथा हूं धन्यवाद साहिज, thank you so much.